Hello friends, DK Sinha this side. इस वीडियो में हम IT sector की एक कॉम्प्रहेंसिव एनालिसिस करेंगे। हम सभी जानते हैं कि stock market में, इंडियन stock market में IT sector second largest sector है in terms of weightage in Nifty 50, जो हमारा फ्रंटलाइन इंडेक्स है। इस इंडेक्स की लॉन्चिंग हुई 1996 में, लेकिन 1995 के ईयर से इसका बेस डेट पकड़ा गया और बेस वैल्यू थी 1000 पॉइंट, और आज ये 37,000 के आसपास में ट्रेड हो रहा है। इसका तात्पर्य क्या हुआ दोस्तों कि लॉन्च से लेकर अभी तक में इसने 37x का एक शानदार रिटर्न दिया। पिछले 4 महीने की अगर हम बात करें तो पिछले 4 महीने में भी इसने ओवर 20% का रिटर्न दिया है। तो क्या इस सेक्युलर ट्रेंडिंग इंडेक्स में investing की अपॉर्चुनिटी हो सकती है? क्योंकि IT sector का निफ्टी 50 में जो वेटेज है वो 14.46% का ओवरऑल वेटेज है। तो इस वीडियो में हम IT sector के Valuation को चेक करेंगे और उसके बाद technical analysis करेंगे ताकि हम संभावनाओं को तलाश सकें कि क्या इस सेक्टर में investing करने की अपॉर्चुनिटी है, और अगर investing करने की अपॉर्चुनिटी है इंडेक्स में तो किस तरह से हम अपने आप को प्लान कर सकते हैं और एक लॉन्ग टर्म कॉन्सेप्ट के हिसाब से IT sector का आने वाले अप ट्रेंडिंग मूव का फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। चलिए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं। अब Nifty IT sector का जो इंडेक्स है उसका एक ओवरव्यू लेते हैं। तो यहां देखें price to book ratio Nifty IT का है 8.1 और पी रेशियो है 31.7। वहीं जो डिविडेंड यील्ड है वो है 1.9% और इसका करंट ईपीएस जो है वो है 1169.2।
अब इसके परफॉर्मेंस को चेक करते हैं कि ओवर द पीरियड इसने परफॉर्म कैसा किया है। रिटर्न्स की बात करते हैं Nifty IT sector के इंडेक्स लेवल पे। तो यहाँ देखिए पिछले एक साल में इसने रिटर्न दिया है 22.93% का। वहीं पिछले छह महीने का रिटर्न है 14.34% और ये पिछले तीन महीने का या क्वार्टरली रिटर्न जो है वह है 12.55%। इससे ये क्लियर हो जाता है कि ये अप ट्रेंडिंग इंडेक्स है करंटली। अब यहाँ पर इसके Valuation को चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखें अगर इसके आ, मैं इसको थोड़ा सा ऑल टाइम डेटा पे जाता हूँ ताकि बेहतर तरीके से हम ओवरव्यू ले सकें। तो ये अगर IT sector को देखें तो इसका सेकुलर ट्रेंड जो है वो बुलिश है। करेक्शन होता है बट इवेंचुअली ये नया हाई बनाता है। करेक्शन होता है, इवेंचुअली ये नया हाई बनाने की दिशा में आगे बढ़ता है। अब इसके पी रेशियो को चेक करते हैं, हिस्टोरिकल पी रेशियो। तो करेंटली जो है इसका पी रेशियो करीब थर्टी वन के आसपास में है, थर्टी वन पॉइंट सिक्स एट के आसपास में करंट पी है। तो ये देखिए ये पी की लाइन है और ये प्राइस की लाइन है। So this is a comparative chart between price to earning multiples and Nifty IT index का जो ट्रेडिंग प्राइस है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो इसका ऑल टाइम जो हाई पी रेशियो गया था 47.83। करंटली पी को अगर हम देखें तो इसको एक लाइन खींच सकते हैं, करीब ये मीडियन है, तो मीडियन के आसपास ही ये करंटली ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। तो ओवरऑल देखें तो यहाँ पर रिसेंट टाइम में जो पी गिरा था तो ये यहाँ पर आप देखिए इसके बाद इसने बेस बनाया और अब ये राइजिंग पी हमें नजर आ रहा है। अब इसको चेक करते हैं कि अर्निंग पर शेयर ईपीएस क्या नजर आ रहा है, क्या ये जो पी, पी में ग्रोथ है या Valuation है, अर्निंग आ रही है कि नहीं आ रही है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका करंट ईपीएस तो अभी हमने चर्चा की करीब 1169 है और ये जो लाइन है ये इसके ईपीएस को इंडिकेट करती है और ये प्राइस को इंडिकेट करती है। तो यहाँ देखिए कंसिस्टेंटली ओवर द पीरियड इसकी अर्निंग बढ़ती हुई नजर आ रही है। अर्निंग में यहाँ डिप आया था लेकिन फिर उसके बाद अर्निंग में ग्रोथ यहाँ नजर आ रहा है। इसका तात्पर्य यह है कि जो इंडेक्स ऊपर जा रहा है उसमें अर्निंग का कंट्रीब्यूशन नजर आ रहा है। अगर रिसेंट टाइम की बात करें तो इसकी अर्निंग सेवन एटी सिक्स पॉइंट टू नाइन थी आ, पिछले मार्च 2021 में और करंटली ये बढ़ के हो गई है 1169.22 और ये डेटा अपडेटेड है फरवरी 2024 तक का, जितने भी रिजल्ट्स आए हैं क्वार्टरली उसके अनुसार। प्राइस टू बुक रेशियो को देखें तो प्राइस टू बुक रेशियो ये लाइन है, ये प्राइस टू बुक रेशियो की लाइन है। Historically highest price to book ratio यहाँ पे गया था, वो क्या था बुक टू रेशियो हाईएस्ट जो गया था वो करीब 12.66 या बोले 12, 12.12 के ऊपर गया था। अब यहाँ पे देखें पीबी रेशियो फिर बढ़ना चालू हुआ और प्राइस टू अर्निंग रेशियो ये घटा और अब फिर से ये ऊपर जा रहा है और इंडेक्स की प्राइस भी ऊपर जा रही है। तो Valuation तो हिस्टोरिकली अगर देखें तो यहाँ भी प्राइस टू बुक रेशियो को हम एक मीडियन खींच सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। तो ये प्राइस टू बुक रेशियो भी करीब करीब मीडियन के पास नजर आ रहा है हिस्टोरिकल डेटा के अनुसार। अब एक बार इंडस्ट्री के Valuation और परफॉर्मेंस को देखते हैं तो यहाँ पर अगर देखें तो थ्री इयर्स का जो average price to earning multiple है वो 29.2 है और करंटली 31.1 है। तो हम बोल सकते हैं कि करीब करीब तीन साल के एवरेज के पास में current price to earning multiples है। तो ये नहीं कहा जा सकता है कि निफ्टी आईटी का जो इंडेक्स है वो चीप है, ये हम बोल सकते हैं कि फेयरली प्राइस्ड नजर आ रहा है। वहीं पे अगर हम प्राइस टू सेल्स रेशियो को देखें तो तीन साल का एवरेज है यहाँ पर 4.6 एंड करंटली 4.5 है, तो स्लाइटली लोअर है current price to sales ratio. तो यहाँ पर भी फेयरली प्राइस्ड ये नजर आ रहा है। यहाँ पे ग्रोथ के फोरकास्ट क्या है, अर्निंग्स का क्या ग्रोथ रहने की संभावना है एस्टिमेटेड फिगर के अनुसार। तो टेक सेक्टर जो टेक स्टॉक्स हैं वो 13.3% से अर्निंग ग्रो करने की संभावना है। वहीं ब्रॉडर आईटी सेक्टर को देखें तो 11.9% से है, लेकिन डेटा प्रोसेसिंग सर्विसेज जो है उसका ग्रोथ 15.8% नियरली 16% से रहने की संभावना है। तो सबसे ज्यादा ग्रोथ जो है वो डेटा प्रोसेसिंग सर्विसेज से आने की संभावना है आईटी सेक्टर। अब आगे बढ़ते हैं और प्राइस चार्ट पर चलते हैं और निफ्टी आईटी सेक्टर के इंडेक्स की multi time frame technical analysis करते हैं, ट्रेंड एनालिसिस करते हैं एंड संभावित टारगेट क्या हो सकते हैं उसको निकालने की चेष्टा करते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। ये निफ्टी आईटी इंडेक्स का मंथली प्राइस चार्ट है। पहले हिस्टोरिकल प्राइस एक्शन को समझते हैं। यहां देखिए इंडेक्स लॉन्च हुआ जनवरी 1996 में और उसके बाद एक पैराबोलिक राइज देखा गया और इस इंडेक्स ने एक मासिव रिटर्न दिया। यहां पर देखिए इस रिटर्न को निकालते हैं लोएस्ट पॉइंट से, कितना रिटर्न दिया इस इंडेक्स ने। इस इंडेक्स ने 11,194% का एक फिनोमिनल रिटर्न दिया, वो भी कब, 96 से लेकर सिर्फ 2004 साल के दौरान।
तो लोगों की जिंदगियां बदल गईं जिन्होंने इसका ETF खरीदा होगा, तो एक मासिव रिटर्न और पैसिव इनकम हुई, क्योंकि ETF में आपको ज्यादा कुछ देखना नहीं है, केवल आपको एक वो संयम चाहिए कि आप उसको होल्ड कर सकें। तो यहाँ पर देखिए उसके बाद खराब दिन इसके चालू। कैसे चालू हुए खराब दिन? डॉट कॉम बबल आया यहाँ पर ईयर 2000 और मासिव गिरावट देखी गई इसमें। फिर भी जो लोग यहाँ एंटर किए थे वो अच्छे खासे प्रॉफिट में बैठे थे, लेकिन क्या हुआ कि इस Nifty IT Index ने 2000 से लेकर काफी लंबे पीरियड तक बोर किया। यहां पर देखिए फिर इसका डबल बॉटम बना और यहां पर ट्रेंड का रिवर्सल हुआ। तो ये ट्रेंड का रिवर्सल तो हुआ, लेकिन ये जो लाइफ टाइम इसने हाई बनाया था यहां पर फरवरी 2000 में, उस लेवल को अचीव करने में बहुत ज्यादा वक्त लगा और यहां पर देखिए फाइनली उस लेवल का ब्रेकआउट हुआ इस जगह पे जा। तो करीब 14 साल लगे इस लेवल को रिगेन करने। और उसके बाद देखिए टिपिकली ये दो हॉरिजॉन्टल लाइन को देखिए, ये सप्लाई जोन की तरह एक्ट कर रहा था, प्राइस रिजेक्ट हो रही थी, रिजेक्ट हो रही थी, और उसके बाद जब ब्रेकआउट हुआ तो जो नॉर्मल थ्रोबैक फिनोमिनन होता है, प्राइस ने फिर से इस राउंडिंग बॉटम पैटर्न के नेकलाइन को टेस्ट किया और उसके बाद यहाँ पे बाउंस बैक चालू हुआ। कब चालू हुआ? फरवरी 2017 में। तो 17 साल निकल गए दोस्तों, इसने ये लाइफ टाइम हाई के ऊपर गया भी, तो फिर यहाँ पर थ्रोबैक आके यहाँ पर। अब यहाँ पर ये देखना है कि जब ये बाउंस बैक हुआ फरवरी 2017 में, तो यूजुअली देखा गया है कि दो ढाई साल के दौरान में राउंडिंग पैटर्न के ब्रेकआउट का टारगेट आता है। तो चलिए इसके टारगेट को निकालते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि वो टारगेट आया कि नहीं। तो ये देखिए मैं नेकलाइन की दूरी को मेजर करता हूं और इसे मैं फिबोनाची एक्सपेंशन टूल से प्रोजेक्ट कर देता हूं। तो इसका टारगेट क्या था? टारगेट निकल के आ रहा था 37,383, इसका ये पहला टारगेट था। मतलब हम आशा कर रहे थे कि ये रिटर्न कितना मिल सकता है, फिर से इसमें एक रिटर्न मिल सकता है करीब 280% का। क्या ये टारगेट अचीव हुआ? चलिए चार्ट को स्क्रॉल करके देखते हैं। ये टारगेट अचीव हुआ दोस्तों यहाँ पर, और ये टारगेट को अचीव होने में कितना वक्त लगा ये आप देखिए, दिसंबर 2021 में हुआ। तो फिर भी करीब करीब 4 साल के आसपास लग गए इसको टारगेट अचीव करने।
अब इसके बाद फिर से टारगेट जब भी अचीव करेगी प्राइस ओवर एक्सटेंडेड हो जाती है, करेक्शन होगा, तो यहाँ फिर से करेक्शन हुआ, लेकिन प्राइस इर्द गिर्द ट्रेड होती रही EMA 21 के। और अब यहाँ पर देखिए क्या बन रहा है, एक राउंडिंग पैटर्न है, इसे हम प्रायर इंपल्सिव वेव का कप एंड हैंडल पैटर्न बोल सकते हैं। और प्राइस करंटली इसी लेवल पे करंटली जो ट्रेड हो रही है 37,099.9 पर है। तो इसका मतलब अगला पॉसिबल टारगेट क्या हो सकता है? बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत बड़ा टारगेट हो सकता है। 87,700 का ये टारगेट निकलता है, जो हमने पहले राउंडिंग बॉटम पैटर्न जिसे 14 इयर्स लगे ब्रेकआउट होने में, वहां से हम प्रोजेक्ट करते आ रहे हैं। और ये अगर प्राइस टारगेट अचीव हुआ है तो इसके अचीव करने की संभावना काफी प्रबल हो जाती है। अब इसको टारगेट दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं कि ये एक कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन है, तो इस कप एंड हैंडल पैटर्न के हिसाब से हम एक इंटरमीडिएट टारगेट को भी प्रोजेक्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैं कप एंड हैंडल पैटर्न के अनुसार टारगेट प्रोजेक्ट करता हूं, तो इसका अगला टारगेट 47,700 एंड देन 54,600 आता है। टारगेट हम सभी जानते हैं दोस्तों नोशनल होते हैं, और किसी भी चार्ट पैटर्न के जो टारगेट होते हैं वो मिनिमम एक्सपेक्टेड ऑब्जेक्टिव होते हैं। अब यहाँ पे मोमेंटम को चेक करें तो मोमेंटम भी बहुत अच्छा नजर आ रहा है। आरएसआई जो है मोमेंटम इंडिकेटर यहाँ पे ओवर एक्सटेंडेड हो गया था और उसके बाद में करेक्शन हुआ और अब 60 के ऊपर आ गया है। तो मोमेंटम मंथली चार्ट में लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव में बिल्ड होता हुआ नजर आ रहा है। अब आगे बढ़ते हैं वीकली प्राइस चार्ट में ताकि इस एनालिसिस को आगे बढ़ा सकें। यहाँ वीकली प्राइस चार्ट में देखें तो हमें क्या नजर आ रहा है, रिसेंट टाइम में ये डाउन ट्रेंड में आ गया था। Market structure lower highs and lower lows का था। फिर इसने यहाँ पर डबल बॉटम का फॉर्मेशन किया, उस समय पे हमने Nifty IT को कवर भी किया था चैनल पे। और ये देखिए अपेक्स था, तो ये एक रेंज में ट्रेड हो रहा था। ये देखिए मैं ब्रॉडर रेंज को देखूं और यहाँ रेंज का ब्रेकआउट हुआ और उसके बाद थ्रोबैक जब प्राइस ने किया तो इस रेंज के अपर फाइबर में प्राइस ने सपोर्ट लिया और फिर higher highs and higher lows का मार्केट स्ट्रक्चर है। लास्ट वीक जब मार्केट समाप्त हुआ 7 मार्च को, तो यहाँ पे देखिए बुलिश आइसक्रीम बार का फॉर्मेशन होता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर किसी भी एंगल से देखें तो यहाँ पर हमें क्या नजर आ रहा है, मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचता हूं, ये देखिए मल्टीपल बॉटम का फॉर्मेशन है और इसके अपेक्स को अगर हम मार्क करें तो ये इसका अपेक्स था। यहाँ देखिए ये इसका अपेक्स था ट्रिपल बॉटम का, टिपिकल ईव एंड एडम पैटर्न जिसको बोलते हैं, उसका यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। और ये थ्रोबैक तो नॉर्मली होता ही है, अधिकतर टाइम आप देखेंगे over 65 to 70 percent of the time market में नेकलाइन पे थ्रोबैक हुआ और उसके बाद में ये रिकवरी आती हुई नजर आई। क्या इस मल्टीपल बॉटम का टारगेट अचीव इसने किया है? तो चलिए देखिए, ये टारगेट को अचीव करके ही फिर यहाँ पर ये करेक्शन होता हुआ नजर आया। तो नॉर्मली आप देखेंगे कि stock market में प्राइस के एक्शन में एक रिदम नजर आता है और प्राइस रिदम को फॉलो करती है। अब यहाँ पर शॉर्ट टर्म में अगर डाउन ट्रेंड में आया था तो क्या हमें कोई रिवर्सल चार्ट पैटर्न और भी नजर आ रहे हैं? तो मैं यहाँ पे खींच के दिखाता हूँ। ये देखिए लेफ्ट शोल्डर है, प्राइस ऊपर गई, ये मल्टी हेड का फॉर्मेशन किया और ये देखिए राइट शोल्डर है, इसका ये ब्रेकआउट हुआ। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, मल्टी हेड्स फॉर्मेशन, एक complex inverse head and shoulder का यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है। तो इसका मतलब प्राइस ने अब एक अच्छा बेस बना लिया है 32,400 के आसपास में। इस लेवल पे देखिए एक अच्छा बेस बना लिया है जो नेकलाइन का भी कॉन्फ्लुएंस करीब करीब आएगा, क्योंकि ये फॉलिंग नेकलाइन है। तो उसको दिमाग में इमेजिन करके सोचना होगा कि अगर करेक्शन हुआ, थ्रोबैक हुआ नेकलाइन के पास में, तो प्राइस यहाँ पर देखिए काफी कॉन्फ्लुएंस है इस जगह पे प्राइस एक्शन के अनुसार नेकलाइन भी है और ईएमए 55 का भी कॉन्फ्लुएंस। मोमेंटम को चेक करें तो आरएसआई जो है वो ऑलरेडी 60 के ऊपर है वीकली प्राइस चार्ट में। तो हमने क्या देखा, मंथली प्राइस चार्ट में भी 60 के ऊपर है, वीकली प्राइस चार्ट में भी 60 के ऊपर है, और जब ये करेक्शन हुआ है तो प्राइस आरएसआई 60 के नीचे अभी भी नहीं गया। कहीं ना कहीं अगर इसको ध्यान से देखें तो यहाँ पर हो सकता है कि अगर थोड़ा और करेक्शन हुआ तो यहाँ पे देखिए जनवरी में, फर्स्ट जनवरी को आरएसआई की वैल्यू थी 65.19 और करेंटली है 64.58। तो हमें क्या नजर आ रहा है यहाँ पर अगर हम देखें तो आ, कहीं ना कहीं मोमेंटम डिस्क्रिपेंसी नजर आ रही। तो प्राइस में करेक्शन उतना नहीं हुआ है जितना मोमेंटम में लॉस हुआ है। तो हम ये मान सकते हैं कि शायद ये करेक्शन अब जो हो रहा था पिछले तीन वीक से, ये करीब करीब समाप्ति की कगार पर खड़ा है। और वैसे भी प्राइस एक्शन को समझें तो मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचता हूं। ये देखिए मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींची, यहाँ देखिए प्राइस का रेजिस्टेंस था, यहाँ प्राइस का रेजिस्टेंस था, तो ये कहीं ना कहीं राउंडिंग पैटर्न का ब्रेकआउट था, तो ये थ्रोबैक है और प्राइस वहीं से बाउंस बैक करके आइसक्रीम बार का फॉर्मेशन कर रही है। चलिए अब बढ़ते हैं डेली प्राइस चार्ट में ताकि रीसेंट प्राइस एक्शन को हम समझ सकें। तो यहाँ डेली प्राइस चार्ट में अगर हम देखते हैं तो डेली प्राइस चार्ट में एक रीसेंट टाइम में अच्छा करेक्शन हुआ है और यहाँ पर एक वरी का फैक्टर क्या है, वरी का फैक्टर है यहाँ पर देखिए गैप है। ये जो गैप क्रिएट हुआ था बारह जनवरी को, वो गैप जो है अभी तक अनफिल्ड है, लेकिन क्या वो गैप फिल होगा? हो सकता है वो गैप फिल ना हो। उसका कारण है दोस्तों, ये ब्रेक अवे गैप है। अब इसको सही तरीके से एनालाइज करना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन यहाँ रेजिस्टेंस है और ये ब्रेक अवे गैप नजर आ रहा है। डिफिकल्ट क्यों है? क्योंकि आईटी सेक्टर के इंडेक्स में वॉल्यूम चार्ट पे अवेलेबल नहीं है और गैप की एनालिसिस हम तभी कर सकते हैं जब प्राइस एक्शन को वॉल्यूम के साथ में कंबाइन करें। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि करीब करीब करेक्शन समाप्त होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे मैं एक और हॉरिजॉन्टल लाइन खींचूं तो ये देखिए प्राइस का ये रिजेक्शन एरिया था, फिर ये यहाँ प्राइस का सपोर्ट एरिया बना और वहीं से प्राइस बाउंस बैक ले रही है और साथ में पियर्स थ्रू एक्शन है ईएमए 55 में, जो इंडिकेट करता है कि बुल्स जो है स्लोली अब कंट्रोल में आ रहे हैं। यहाँ पर ध्यान से देखें अगर प्राइस एक्शन को, तो मैं सारी ड्राइंग्स को पहले रिमूव करता हूं। यहाँ पर देखिए ये डाउन ट्रेंडिंग मूव में था और प्राइस सारे क्रिटिकल मूविंग एवरेजेस के नीचे में ट्रेड हो रही थी। उसके बाद में क्या हुआ, यहाँ पर गोल्डन क्रॉस हुआ और short term trend, intermediate trend, long term trend जो अभी तक डाउन थे वो अब ट्रेंड रिवर्सल होता हुआ नजर आया। तो ओवरऑल स्ट्रक्चर आईटी सेक्टर का काफी बुलिश है। आरएसआई की बात करें तो आरएसआई देखिए टिपिकल 60 के ऊपर जाता है और 40 पे सपोर्ट लेता है, जो एक टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है। जब अप ट्रेंडिंग स्टॉक होगा या इंडेक्स होगा उसकी एक टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है। कहने का तात्पर्य है कि इस इंडेक्स में रिस्क कम है और रिवार्ड का पोटेंशियल बहुत अच्छा हो सकता है। जैसा अभी हमने मंथली चार्ट में देखा कि ऑफकोर्स वक्त लगेगा, लेकिन एक पैसिव इनकम का करने का तरीका है इंडेक्स investing, जो एक सेकुलर ट्रेंडिंग इंडेक्स है निफ्टी आईटी का। और हमने अभी देखा कि किस तरह से इवेंचुअली वो करेक्ट भी होता है तो रिगेन करता है। इस कॉम्प्रहेंसिव एनालिसिस से एक बात तो क्लियर हो गई कि अब ट्रेंडिंग इंडेक्स है और आईटी सेक्टर में ऊपर जाने का पोटेंशियल नजर आ। अब वो आगे जाके होगा कि नहीं होगा, जिस तरह से हमने टारगेट को डिस्कस किया, ये तो वक्त बताए, लेकिन पोटेंशियल जरूर नजर आ रहा। अब इन्वेस्टमेंट करने के कई ऑप्शंस हो सकते हैं आईटी सेक्टर में। नंबर वन, अगर आप फंडामेंटली साउंड बिजनेस को आईटी सेक्टर में आइडेंटिफाई कर सकते हैं फंडामेंटल एनालिसिस करके, और उसका भी ट्रेंड अगर बुलिश है और उसमें भी संभावना नजर आ रही है, जैसा सेम टाइप की technical analysis करते हुए multi time frame technical analysis, तो एक वो पॉसिबिलिटीज हो सकती है कि हम दो स्टॉक्स का चयन करें और उसमें एक लॉन्ग टर्म व्यू लें। और अगर हम वो नहीं कर सकते हैं तो पैसिव इन्वेस्टमेंट से अपॉर्चुनिटी को इनकैश कर सकते हैं। या तो हम इंडेक्स म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करें या एक्सचेंज ट्रेडेड फंड जो होते हैं ETF, उसमें हम इंडेक्स के ETF को देख सकते हैं। निपॉन इंडिया का ETF है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का ETF है, उस ETF में हम एक इन्वेस्टमेंट का डिसीजन ले सकते हैं और ट्रेंड को राइड कर सकते हैं। और जब भी करेक्शंस होता है और प्राइस मीन रिवर्जन को कंप्लीट करके बाउंस बैक करती है तो क्वांटिटी को ऐड किया जा सकता है, तो पिरामिड इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी का निर्माण कर सकते हैं। अब वो कैसे करते हैं, ये सारे वीडियो इस चैनल के जीरो टू हीरो का जो ट्यूटोरियल सीरीज है, सेपरेट पॉडकास्ट है, उसमें आपको सीखने के लिए मिल जाए। क्या आपको लगता है कि IT sector में जो हमने लॉन्ग टर्म टारगेट के बारे में चर्चा की, क्या वो संभावनाएं रियलिटी में कन्वर्ट हो सकती हैं? क्या वो टारगेट अचीव हो सकता है? आपके कमेंट्स का हमें कमेंट सेक्शन में इंतजार हो। तो देखने के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे अतिशीघ्र।